हेलो पेरेंट्स, हेलो बच्चों। सो, बच्चों, हमने पिछली बार कौन सा शेप पढ़ा था? वेरी गुड, ट्रायंगल। तो आज हम लोग एक नए शेप के बारे में जानेंगे और वो है रेक्टेंगल। तो देखो रेक्टेंगल कैसे दिखता है। उसके फोर साइड्स होते हैं। उसके ऑपोजिट साइड यानी कि ऑपोजिट जो लाइन होती है, रेशा होती है, वो सेम होती है। तो चलो अब देखें कि ट्रायंगल शेप के हमारे आसपास कौन-कौन सी ऑब्जेक्ट्स होते हैं, कौन-कौन सी चीज़ें होती है जो ट्रायंगल शेप में होती है। तो ये क्या है? डोर। डोर का शेप क्या है? रेक्टेंगल। ये है रेफ्रिजरेटर, फ्रिज। इसका शेप कौन सा है? रेक्टेंगल। ये है बुक्स, और बुक्स का शेप कौन सा होता है? रेक्टेंगल। वेरी गुड। ये है बुक शेल्फ, जिसका शेप कौन सा है? इसका शेप है रेक्टेंगल। वेरी गुड। तो बच्चों, आज हमने किस नए शेप के बारे में जाना? आपके ऑप्शन है A square, B rectangle, C circle. Rectangle बनाने के लिए कितनी साइड्स को ज्वाइन किया जाता है, कितनी लाइंस को ज्वाइन किया जाता है? आपके ऑप्शन है A five, B three, C four. आगे बताई गई चीज़ों में से कौन सी चीज़ का शेप रेक्टेंगल होता है? आपके ऑप्शन है A cupboard, B hanger, C plate. Thank you parents, thank you बच्चों।